Hello friends, welcome back to my youtube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आम के गुरम्मे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। ये देख सकते हैं मैं यहाँ पे चार kacche aam ले ली हूँ और उसे अच्छे से कट कर ली हूँ, देख सकते हैं स्लाइस में। और मैं यहाँ पे गुठली को भी ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं, गुठली को चटनी में यूज कर सकते हैं। तो मैं इस गुठली को भी ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं पानी को बॉईल होने के लिए रख दी हूँ और मैं इस पानी में ऐड करूँगी ये कटे हुए आम। देख सकते हैं मैं ऐड कर दी हूँ और इसे अब कवर करके इसे कवर करके पाँच मिनट पकाना है। इतना फिफ्टी परसेंट इसे पकाना है। तो देख सकते हैं मैंने इसे कवर कर दी हूँ और पाँच मिनट हो चुका है। देख सकते हैं कितना ट्रांसपेरेंट सा हो चुका है। बस इतना ही पकाना है और अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी और इसे ट्रांसफ़र कर लेना है।
ये देख सकते हैं मैं ट्रांसफ़र कर ली हूँ और देख सकते हैं इसे मैं ज़्यादा पकाई नहीं हूँ, बस हल्का सा पकाना है इस तरह से। तो चलिए अब मैं मैं ऐड करूँगी घी। यहाँ पे मैं टू टेबल स्पून ऑयल
मैं यहाँ पे टू टेबल स्पून घी ऐड कर दी हूँ, आप चाहे तो ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे दो पतरज ऐड कर दी हूँ। इसे दो मिनट इस तरह से भून लेना है। इसका कलर देख सकते हैं चेंज सा हो गया है। और अब मैं इसमें ऐड करूँ
तो अब मैं यहाँ पे हाफ टेबल स्पून सौंफ ऐड कर रही हूँ और मैं अब इसमें
हाफ टेबल स्पून कलौंजी और इसे भी दो मिनट पका लेना है ताकि कच्चापन ना रहे। फ्लेम को मीडियम कर देना है ताकि मसाला जले ना। और guramma का मतलब ही होता है गुड़ डालकर बनाना। तो मैं देखिए यहाँ पे गुड़ ले ली हूँ और ये मेरा गीला वाला गुड़ था, मैं इसमें पानी डालकर पतला सा कर ली हूँ और छान भी ली हूँ। और देख सकते हैं मैं कढ़ाई में ऐड कर दी हूँ। और अब अब इसमें उबाल आन, आन आने दूँगी और इसका चाशनी बनाना है, एक एक तार का चाशनी बनाना है। तो मैं यहाँ पे कवर कर दी हूँ। पाँच मिनट के बाद, पाँच से दस मिनट, पाँच मिनट के बाद मैं चेक कर रही हूँ। तो ये देख सकते हैं अभी एक तार का चाशनी नहीं बना है, देख सकते हैं ये पतला सा है। तो अभी पाँच से सात मिनट और पकाना है। तो ये देख सकते हैं पाँच से सात मिनट मैं टोटल दस मिनट पकाई हूँ। और ये देख सकते हैं एक तार का चाशनी बन चुका है। मैं आपको हाथ में दिखा रही हूँ, फिंगर से देखिए ये
बस ये बन चुका है, इतना ही पकाना है गुड़ को। तो अब मैं इसमें आम ऐड कर देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। और मैं साथ ही में यहाँ पे रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ। ये देख सकते हैं मैं अच्छे से मिक्स कर दी हूँ और अब इसे कवर करके 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाना है।
दस मिनट के बाद मैं चेक कर रही हूँ, ये देख सकते हैं। इसमें देखिए अभी रस है और चलाते हुए दो मिनट पकाना है। ये देखिए दो मिनट पकाते हुए हो चुका है और इसमें इसमें जो पानी है, रस है, वो बहुत कम हो चुका है। तो मैं इतना ही रस रखूँगी, आप चाहे तो इसे और कम कर सकते हैं। तो अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी और ये देख सकते हैं ये अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया है, अच्छे से गल चुका है और पानी भी मेरा सूख चुका है और बहुत ही गज़ब का टेस्ट आया है। तो चलिए इसे टेस्ट करके बताते कैसा बना।
तो आप देख सकते हैं मैं guramma को प्लेट में ट्रांसफ़र कर ली हूँ और इसका टेस्ट बहुत ही गज़ब का आया है। आप लोग भी
अमेजिंग का टेस्ट आया। वीडियो पसंद लाइक करिएगा।
ओके बाय। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, नहीं हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।